नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar, मैं हूं संतोष कुमार। इस पंचायती राज में पिछले दो तीन सत्र के बाद जो एक निकल के आया है जनप्रतिनिधियों के प्रति द्वेष, जिससे अच्छे लोगों का इस मैदान में आना आप समझिए कि एक रिक्त स्थान सा बनता जा रहा है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें लगता है कि नहीं, वास्तव में जिम्मेदारी को निर्वहन करना चाहिए। तो बहुत से लोग हैं जो पहली बार भी समाज सेवा में या जनप्रतिनिधि के दौर में मुखिया, समिति, सरपंच के लिए नॉमिनेशन करा रहे हैं और आने का प्रयास करें। ऐसे ही एक व्यक्ति हमारे साथ हैं जो कह रहे हैं कि अब तक तो हमारा इस चीज़ से नाता नहीं रहा है, लेकिन सामाजिक कार्यों में दखलंदाजी रही है। जहां ज़रूरत पड़ा है मैं वहां गया हूं, मिला हूं लोगों से और समस्या का समाधान किया हूं। तो क्यों ना उन लोगों के खिलाफ जो लोग अपना बाहुबल के दम पर या अपने व्यभिचार के दम पर जनप्रतिनिधित्व कर रहे हैं, तो हम उनके खिलाफ लड़ें। मैं स्वागत कर लूँ आपको अपने चैनल में।
बहुत बहुत आभार आपका begusarai today से टुडे को, जो आप ये विजय शंकर सिंह।
क्या नाम हुआ आपका? आप बलहपुट्टू पंचायत से मुखिया प्रत्याशी होने के प्रयास कर रहे हैं।
हाँ।
तो क्या लगा आपको कि लोग बहुत गाली देते रहते हैं मुखिया को, ये खास करके मुखिया पद एक ऐसा है लोगों में क्या बैठ गया है, क्या खाया नहीं खाया, तो आप तो आप क्या मतलब सोच करके चाहते हैं कि इस पंचायत में आए?
सबसे पहले मैं बता दूं, इस पंचायत में मुखिया प्रत्याशी के रूप में मैं खड़ा हुआ हूं। इस पद पर खड़ा होने के लिए कोई मेरी मजबूरी नहीं है, मैं अपना शौक से खड़ा हुआ हूं, क्योंकि इस पंचायत में बहुत खामियां हैं, बहुत काम अभी तक जो प्रति पूर्व प्रतिनिधि हैं किए हैं, और बहुत काम बचा हुआ है। मैं हर वक्त अपना समाज सेवा में जहाँ जहाँ जो होता है, अपना जो चलता बनता है, अपना योगदान और समय देता रहता हूँ। इसलिए मन चाहा अगर मैं खड़ा होता हूँ, अगर जनता ने मुझे मौका दिया तो मैं इस पंचायत को ज़रूर सेवा करूँगा।
आपका पंचायत लगभग एक विस्थापित की अवस्था में है अभी, आधा पंचायत उस पार में है, हम लोग पुनर्वास के जगह पर बैठे हुए हैं। तो उन लोगों के लिए क्या छूट गया जिस वजह से लोग विस्थापित अभी कहीं बांध पर बसे हुए हैं या जो बसे हैं उन तक घर नहीं पहुंच पाया है? ये सब चीज़ तो आपने देखा होगा, महसूस किया होगा।
हाँ, विस्थापित पहले था, अब यहाँ माने स्थापित यहाँ हो गया है, और कुछ और बांध पर बचे हुए कुछ माने इक्का दुक्का।
तो उन लोगों का भी वार्ड में बिखराव है, कोई पाँच नंबर के हैं तो आठ नंबर के जगह पर हैं, कोई पुराने जगह पर ही हैं। तो लगता नहीं कि उन चीज़ का हुआ नहीं कुछ भी, कि इन लोगों ने ध्यान नहीं दिया इस पर।
न, ये सब अभी मिलावट है। आपको जाइएगा तो सात माने सात नंबर वार्ड, आठ नंबर वार्ड में सब मिले जुले हुए घर, पता नहीं।
फिर आपके पंचायत में योजना का काम हुआ या नहीं हुआ?
योजना का काम काम बहुत हुआ है और कुछ बच गया है। काम इतना हुआ है कि गजरा का खाकर पेनी तीत नहीं होता है, काम लगभग हो गया है, कुछ काम बच गया है जो माने शिकायत के तौर पर हल्का काम रह गया है।
मतलब धरातल पर काम हुए हैं और जितनी योजना है सब का सब?
हाँ, काम हुआ है, लेकिन कुछ कुछ काम बोले ना, जैसे हमारे पंचायत में जो पूर्व प्रधान हैं, बीस साल से हैं, काम अभी बीस साल से हैं, एक ही घर से हमारे अपना भांजा ही हैं और बहुत काम किए हैं, जो भी काम किए हैं ठोस किए हैं, लेकिन कुछ काम बच गया है जिसके चलते हम बोले जो शिकायत का घर रह गया।
बीस साल से हैं।
जैसे जैसे यहाँ आने आने के लिए भी राह करीब बन गया है दोनों तरफ से, हंसपुर से और नया गाँव से, लेकिन एक दो जगह राह बच गया है जो शिकायत का कलंक बचा हुआ है।
तो शिक्षा के स्तर में क्या आपके गांव की स्थिति है?
शिक्षा के स्तर में अभी तक जो आगे के प्रतिनिधि हैं शिक्षा के स्तर में कोई प्रयास नहीं किए हैं। हमारा मन है, अभी दो स्कूल है, हाई स्कूल और प्राइमरी स्कूल, दोनों में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट शिक्षक हैं, लेकिन आगे के जो जो प्रतिनिधि हैं एक बार अपने स्तर से प्रयास नहीं किए हैं, चाहे विधायक के स्तर से या शिक्षा विभाग में जाकर जो हमारा यहाँ पर माने शिक्षक का व्यवस्था हो सके, पूर्ण हो सके।
मतलब प्लस टू स्कूल हो गया, वहाँ शिक्षक अभी तक नहीं है।
नहीं है।
बच्चे अभी भी, हम भी आ रहे थे तो वहाँ पर ताला लगा हुआ था।
जैसे जब जबकि जबकि सुनिए, मेरे अपने घर से मुखिया जी हैं, जिला परिषद हैं और विधायक भी हो गए हैं। अभी हमारे विधायक जी इतना स्वच्छ छवि के हैं, अभी हमारा अगर पंचायत, अब पंचायत जो काम होता है कार्यकर्ता पर होता है, विधायक जी के, जिला परिषद जी के संज्ञान में, मुखिया जी के संज्ञान में सब बात है, लेकिन इस पर कोई ज़्यादा अभी तक ध्यान नहीं दिए हैं। और जब ये क्या ध्यान देंगे, जब तक कार्यकर्ता जो पंचायत का सजग नहीं होगा तब तक उस पंचायत का विकास नहीं होगा। पंचायत कार्यकर्ता जब उस पर चढ़ेंगे तभी वो काम होगा, क्योंकि विधायक जी के एक पंचायत का है बात नहीं, बयालीस पंचायत का बात है, बयालीस जगह उसको जाना जाता है। अभी देखिए हमारे विधायक जी ऐसे हैं, बिहार पे मतलब चमक गए हैं, जो अभी तारापुर में प्रचार पंचायत कर रहे हैं, तारापुर में प्रचार कर रहे हैं
आपका कहने का तात्पर्य है जो मटिहानी के विधायक हैं राजकुमार जी, उनका ये पैतृक गांव है और लेकिन इनका ध्यान रहता है, आप इतना याद कर रहे हैं इसका मतलब उनका भी ध्यान यहाँ रहता होगा।
जी, पैतृक गांव। हाँ, ध्यान है, संज्ञान में लिए हुए हैं, लेकिन हमारे गांव को, गांव के जो प्रतिनिधि हैं, कार्यकर्ता हैं, जब उन पर चढ़ेंगे तब जल्दी से काम होगा।
आपका कहने का तात्पर्य है कि जो प्रतिनिधि हैं वो उनको सम्मान नहीं देते, उनके पास जाते नहीं, उनको नहीं जाते उनके पास जाना चाहिए, वास्तव में जाना चाहिए, काम लेना है प्यासे को कुएं के पास जाना चाहिए।
नहीं, ना, नहीं, अभी तक कोई नहीं गए हैं। अभी तक जाते तो हमारे विधायक जी का एक साल हो गया है, अभी फिफ्टी परसेंट शिक्षक हैं, फिफ्टी परसेंट नहीं है। हमारे पंचायत में ई उस हॉस्पिटल तीन चार से बना, तीन चार साल से बना हुआ है, जो पूर्व विधायक जी उद्घाटन नहीं कर सके।
अच्छा, तटबंध, गंगा तटबंध के लिए आप तराई भाग में जो आप तो निकल के आ गए पुनर्वास में, लेकिन जो लोग बचे हुए हैं उन्हें बचाने का प्रयास नहीं होना चाहिए, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
अब बचे हुए लोग कम हैं, कुछ लोग
कम भी बचे हुए, एक घर भी है तो आखिर उन लोगों को जब बचा सकते हैं तो क्यों ना बचाया जाए?
हाँ,
तटबंध बांधने की बात आपके गांव के विधायक जी हैं, तो आप लोग प्रयास क्यों नहीं कर रहे हैं?
विधायक जी का प्रयास है, यहाँ से दरियापुर तक जितना बांध बसे हुए हैं सबको संज्ञान लेकर लिख, लिखित यहाँ से साहब बुलाकर लिखित दे दिए हैं और ज़मीन भी ले ले लिया ले लिया गया है, जो छः महीना भाई साल भर के अंदर उन, उनको सबको बसाया जाएगा जो बचे खुचे हुए हैं।
और कुछ आपके मन में लगता है कि आप पंचायत के लिए कर पाएंगे जिसके वजह से आप आ रहे हैं?
हाँ हाँ, मेरा पंचायत मटिहानी प्रखंड में सबसे छोटा पंचायत है एक गांव का, जिसमें जिसमें लगभग बत्तीस सौ मतदाता हैं, दो हज़ार लगभग पोल होता है। अलग अलग पंचायत में चार गांव, पाँच गांव, छः गांव का पंचायत है, जिसमें उतना विकास होता है, लेकिन हमारा एक गांव का पंचायत अभी तक में आदर्श पंचायत हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक नहीं हो पाया है। इसलिए नहीं हो पाया कि जनप्रतिनिधि जो हैं हमको लगता है सोए हुए हैं। अगर एक गांव का एक पंचायत और आदर्श पंचायत अभी तक नहीं बनाया, ये सोचने की बात है।
छोटा परिवार सुखी परिवार, सब लोग जानते हैं। ऐसे में छोटे से परिवार से इस क्षेत्र का विधायक होना बहुत बड़ी बात है। और इनका कहना, मैं इनके बातों से इत्तेफाक रखता हूं कि जो विधायक हैं आपके गांव के हैं, लेकिन आपके ज़रूरत हैं, आपको ज़रूरत पूरा करना है तो उनके पास जाना होगा, उनसे मिलना होगा, उन्हें सम्मान देना होगा, प्रस्तावना करवाना होगा, क्योंकि उनकी जिम्मेदारी पूरा क्षेत्र ही नहीं। आज ये गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं कि उनको तारापुर विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो आपको गौरवान्वित तब होगा जब आपका काम होगा यहाँ का। और इस प्रकार से आप लगता है कि जब आप आएंगे तो आप पूर्ण रूपेण उनसे मिलकर गांव के विकास में अपना योगदान देंगे।
अगर जनता ने मुझे मौका दिया तो मैं इतना वादा करता हूँ, विधायक जी हों, जिला परिषद जो भी ऊपर पदाधिकारी हैं या पद वाले हमारे गांव के हैं, जाकर उनका पैर पकड़ कर मैं भी अपने गांव के समस्या का हल करूंगा, जरूर निदान करूंगा।
लेकिन लोग कहते हैं कि अभी सिर्फ चुनाव तक ही जनप्रतिनिधि पैर पकड़ते हैं, उसके बाद उनका पैर पकड़ना पड़ता है।
नहीं, हमारा जनप्रतिनिधि विधायक जी जो है ना, बिहार पैमाने पर फे, फेमस विधायक जी हैं, इनके जोड़ का विधायक बिहार में नहीं है। सच्चे निस्वार्थ भावना से काम करेंगे, इसमें कहीं संदेह नहीं है। बशर्ते हम लोग को जागरूक होना चाहिए, उनके अपना अपना काम के लिए उनको जाकर मार्ग मार्गदर्शक कराते जाएं, तब तो वो काम करेंगे।
बिल्कुल सत्य है, जैसा भी है पंचायती राज का चुनाव है। पंचायती राज के चुनाव में जो व्यक्ति चुनता है वो भी आपके गांव का है और जिसको चुन रहे हैं वो भी आपके गांव का है। इन्हें भी आप जानते होंगे और आपको भी ये लगभग जानते होंगे, तो इसमें कहीं खामी नहीं रहती है। जो लोग हैं उस योग उनको मौका मिलना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।